सो एवरीवन क्लासेस स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर मेमोरी एंड स्टोरेज, यानी कि कंप्यूटर मेमोरी से यहाँ से आपके तीन नंबर कहीं नहीं जाने वाला। अगर आप hostel warden की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार रिवीजन करके जाएंगे, ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी करें, जैसे पीएससी का हो या व्यापम का हो, है ना, तो आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो भी एग्जाम की तैयारी करें, एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछा जाता है। तो कंप्यूटर मेमोरी क्या है? एक उपकरण है जो कंप्यूटर के डेटा और कार्यक्रमों को संग्रहित करता है। ठीक है, टाइप्स ऑफ कंप्यूटर यानी कि मेमोरी के प्रकार देखेंगे तो मेमोरी हो जाता है दो प्रकार का होता है, एक मुख्य मेमोरी है, दूसरा सहायक मेमोरी। तो सहायक मेमोरी को क्या बोला जाता है? नॉन वोलाटाइल मेमोरी, इसको वोलाटाइल मेमोरी यानी कि अस्थायी मेमोरी भी कहा जाता है, इसको स्थायी मेमोरी कहा जाता है। तो पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा मेमोरी है ना, तो उसका क्रम देखेंगे कैपेसिटी के अनुसार, एक्सेस और मूलतः। तो देखेंगे मेमोरी जो होता है दो प्रकार से होते हैं, इसको दो प्रकार विभाजित किया, कैपेसिटी के अनुसार, एक्सेस टाइम के अनुसार। तो साइज के अनुसार देखेंगे, साइज में सबसे बड़ा आपका सेकेंडरी मेमोरी, साइज में सबसे बड़ा इधर का एरो निशान दिख रहा होगा तो सेकेंडरी मेमोरी, उसके बाद मेन, उसके बाद कैश, रजिस्टर। अगर पूछा जाए कि मेमोरी में सबसे छोटा कौन सा है साइज के अनुसार तो रजिस्टर बोलेंगे, और सबसे साइज के अनुसार बड़ा बोलेंगे सेकेंडरी। ठीक है, याद रखना। और स्पीड के अनुसार बोलेंगे तो पहला आपका इधर से आएगा सेकेंडरी मेमोरी, कैश और रजिस्टर, ये इधर से चला जाएगा। ठीक है, तो पूछेगा कि सबसे छोटा कौन सा है रजिस्टर, और सबसे बड़ा मेमोरी, सबसे बड़ा में रजिस्टर और सबसे छोटा सेकेंडरी मेमोरी इधर। ठीक है, तो देखेंगे ये भी एग्जाम में पूछा था यूज ऑफ मेमोरी। तो मेमोरी यानी मेमोरी की जो इकाई होता है एग्जाम में पूछे जाते हैं, वन बिट्स यानी कि बाइनरी डिजिट, फोर बिट्स यानी कि वन निबल, एट बिट्स यानी कि वन बाइट, एक हज़ार चौबीस बाइट्स यानी कि वन के बी यानी कि किलो बाइट, एक हज़ार चौबीस के बी यानी कि एक हज़ार एक एम बी यानी कि मिलियन बाइट में। ठीक, एक हज़ार चौबीस एम बी मतलब वन जी बी, एक हज़ार चौबीस जी बी मतलब वन टेरा बाइट। ये आपके एग्जाम में बनते हैं। अगर वीडियो आपको कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और हाँ, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा और वीडियो को ऑल पर सेट कर लेना। जब भी मैं ऐसी वीडियो रिलेटेड लाऊंगा तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। तो वीडियो कैसा लगता है एक बार कमेंट करके बताएंगे। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को क्या करोगे, फटाफट जल्दी से सब्सक्राइब करना और वीडियो में लाइक नहीं रुकना चाहिए, वीडियो में लाइक भरपूर आना चाहिए। ठीक, अब देखेंगे यहाँ से ये टॉपिक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ठीक है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं प्राइमरी मेमोरी और मुख्य मेमोरी के बारे में जो एग्जाम में पूछा जाता है। फुल फॉर्म देखेंगे रैम, रैम का होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी और रोम का होता है रीड ओनली मेमोरी। तो ये आपके एग्जाम में cg vyapam में कई बार पूछा गया है। ठीक, अब वो वोलाटाइल मेमोरी देखेंगे यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी यानी कि रैम का वोलाटाइल मेमोरी देखें, ये दो प्रकार से होते हैं रैम। ठीक है, कौन कौन से? तो डायनेमिक रैम इधर देखेंगे, जो रोम दो प्रकार से होते हैं, S D R M, R D R M, D D R M. इसका फुल फॉर्म यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, इसका फुल फॉर्म आप लोग देख लीजिएगा। स्टैटिक रैम, ठीक, ऐसे एग्जाम में पूछे जाती है, सभी रैम के प्रकार हैं, एग्जाम में डायरेक्ट पूछे गए हैं। तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, भरपूर लाइक करना चाहिए, बिना सोचे समझे ऐसा नहीं है। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तभी लाइक करेंगे। ठीक, रीड ओनली मेमोरी, तो देखेंगे रीड ओनली मेमोरी यानी कि नॉन वोलाटाइल मेमोरी, यानी कि ये आपका आ जाएगा स्थायी मेमोरी या स्थायी मेमोरी, ठीक है। तो रोम के प्रकार देखेंगे, प्रोग्रामेबल, ये एग्जाम में पूछा जाता है, P R O M, P R O M, programmable read only memory. अगर यहाँ पर ई जोड़ दिया जाता है इरेसेबल प्रोग्रामेबल, अगर यहाँ पर डबल ई जोड़ा जाएगा तो इलेक्ट्रिसिटी इरेसेबल। बस ये कुछ नहीं करना है आपको, पी आर ओ एम बस इसको याद करना ही है। ई पी आर ओ एम जोड़ दिया इरेसेबल, ई ई डबल ई जोड़ दिया इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिकली इरेसेबल, ठीक। अब सेकेंडरी मेमोरी देखेंगे तो सेकेंडरी मेमोरी का प्रकार जो होता है, सेकेंडरी मेमोरी सीपीयू के बाहर होती है। इसकी जो स्टोरेज क्षमता होती है मेन मेमोरी से अधिक होती है। अब इसकी जो मेन मेमोरी की तुलना में जो स्पीड है, इसके कॉस्ट और प्राइस है दोनों ही कम होते हैं और इसमें स्टोर किए गए डेटा भविष्य का प्रयोग कर सकते हैं। एग्जाम्पल की मैं बात करूं तो मैग्नेटिक डिस्क, यानी कि जो मैग्नेटिक डिस्क है, हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, ये टॉपिक आप एक बार कवर कीजिएगा, है ना, एग्जाम में पूछा जाता है। ऑप्टिकल डिस्क में सीडी, डीवीडी, ब्लू रे डिस्क है ना, ये सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। सॉलिड स्टेटिक डिस्क का मतलब होता है पेन ड्राइव, फ्लैश ड्राइव, ठीक। अब यहाँ पर एग्जाम में पूछे जाएंगे सीडी, अब इसका भंडारण क्षमता क्या है, तो अब याद रखना सात सौ एम बी, ठीक। और यहाँ पर डीवीडी का पूछा जाएगा four point seven G B, और यहाँ पर ब्लू रे डिस्क का पूछा जाएगा वो इसका पच्चीस जी बी, उसके बाद टेराबाइट का पूछा जाता है तो वन सिक्स टेराबाइट, ठीक। फ्लॉपी डिस्क का जानते होंगे, फ्लॉपी डिस्क एग्जाम में पूछा जाता है, हर बार पूछा गया यहाँ से। तो देखेंगे फ्लॉपी डिस्क, ये आप देख पा रहे होंगे चित्र में, ये आपका फ्लॉपी डिस्क है। तो फ्लॉपी डिस्क एक वृत्ताकार डिस्क है, याद रखना, जिसकी दोनों तरफ मैग्नेटिक पदार्थ चढ़ा होता है। फ्लॉपी डिस्क का डाटा यहाँ पर इसको याद रखना, एग्जाम में पूछा गया, फ्लॉपी डिस्क में data, text and sector store होता है। क्या रखोगे, डाटा, टेक्स्ट और सेक्टर, डीटीएस याद रखना, data, text, sector, floppy disk का। और फ्लॉपी डिस्क का सबसे रहता है one point four four M B सबसे कम में, इसके बाद one point two M B, उसके बाद होता है आपका one point eight M B यानी कि टू जी बी। तो यहाँ पर देखेंगे इसके प्रकार हैं, फ्लॉपी डिस्क का ड्राइव का अलग अलग साइज आता है। तो साढ़े तीन इंच का मतलब one point four four M B सबसे कम में, तो उसके बाद साढ़े पाँच या आपको one point two M B और आठ इंच का अस्सी के बी, ये साइज जो है अलग अलग आता है। तो सबसे माने जाएंगे फ्लॉपी डिस्क का one point four four M B. Hard disk का देखेंगे आपके एग्जाम मतलब डायग्राम के अनुसार देखेंगे हार्ड डिस्क, यहाँ पर एक धुरी लगी होती है, क्या लगी धुरी, जिसमें ट्रैक सिलेंडर होता है, सेक्टर होता है, जो वृत्ताकार चुंबकीय डिस्क का एक समूह होता है। यहाँ पर जो वृत्ताकार दिख रहा होगा इस प्रकार, ये वाला, तो इस प्रकार एक समूह होता है। तो सेक्टर ये वाला हो गया, ट्रैक सिलेंडर ये वाला। तो डायग्राम के अनुसार बताऊंगा तो अच्छे समझ में आएगा। ये हेड्स क्या है आपका, heads, four plates, one two three four और ये आठ एबल, ठीक।
उसी प्रकार देखेंगे कंपैक्ट डिस्क का ऑप्टिकल डिस्क, ठीक, यहाँ पर देख पा रहे होंगे विशेष प्रकार का डिस्क है जिस पर डाटा को सिर्फ एक ही बार लिखा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे इंपॉर्टेंट यहाँ पर डीवीडी, डीवीडी यानी कि डिजिटल वीडियो डिस्क है ना, तो ये आप याद रखना डिजिटल, एक मिनट ना, थोड़ा सा एक मिनट, ये आप यहाँ पर रखना डिजिटल वीडियो डिस्क, यानी कि इसका फुल फॉर्म होता है, एग्जाम में पूछा जाता है, उन्नीस सौ पंचानवे में सोनी द्वारा किया गया था। डीवीडी ऑप्टिकल डिस्क का आविष्कार इसने किसने किया था? डीवीडी का अधिकतम सेवन जी बी होता है, याद रखना। डीवीडी का जब four point seven G B, लेकिन अधिकतम पूछा जाए तो सेवन जी बी रहता है, सेवन जी बी स्टोर कर सकता है डीवीडी का अधिकतम, ठीक है। अब ब्लू रे डिस्क के बारे में बात करूँ तो सिंगल लेयर ब्लू डिस्क का पच्चीस जी बी, जबकि डबल लेयर का पचास जी बी, याद रखना सिंगल का पच्चीस, डबल का पचास, ठीक। अब वर्चुअल मेमोरी एग्जाम में पूछे जाते हैं, कैश मेमोरी से देखेंगे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये देखिए, आप फेसबुक से जुड़ना चाहते हैं, व्हाट्सअप से जुड़ना चाहते हैं, व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक कमेंट में दिया गया, जाकर आप जुड़ सकते हैं, ठीक। यह एक विशेष प्रकार का मेमोरी होता है। कैश मेमोरी क्या होता है? एक विशेष प्रकार का मेमोरी होता है जो सीपीयू यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट से मुख्य मेमोरी के बीच मेमोरी होती है। <coughs> स्टैटिक रैम ये आपका चिप का उपयोग करती है। कैश मेमोरी का उपयोग कंप्यूटर की स्पीड बढ़ा जाती है। प्रोसेसर की सूचना आवश्यक सूचना होती है, सबसे पहले कैश मेमोरी सर्च करते हैं, इसे मेमोरी सर्च करता है, सीपीयू सिर्फ मेमोरी के बफर में का काम करती है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को सब्सक्राइब लाइक तो जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करना है। तो ऐसी पार्ट टू वीडियो देखने चैनल को क्या करोगे, सब्सक्राइब अवश्य करो।